जय हिंद दोस्तों, welcome to StudyGlows. मेरा नाम है दीपक यादव। नाउ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं एक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल को। तो आप लोगों को मालूम ही होगा पिछले कुछ दिनों में बहुत सारे आर्टिकल्स कवर किए गए हैं कि श्रीलंका के कोलंबो पोर्ट के पास में ही एक शिप के अंदर काफ़ी भयंकर आग लगी है। तो यहाँ पे डिस्कस करेंगे हम लोग इस पूरे इशू के बारे में, ये शिप कहाँ से जा रहा था श्रीलंका, इसके अंदर क्या-क्या सामान था और इसने कितना डिस्ट्रक्शन क्रिएट कर दिया है श्रीलंका के अंदर। नाउ बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे आप देख पाओगे लगातार इस टॉपिक को कवर किया जा रहा है अलग-अलग न्यूज़पेपर में। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे Sri Lanka on cargo ship fire. तो डिस्कस करेंगे इस ओवरऑल इशू को, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, और StudyGlows का ऐप भी लॉन्च हो चुका है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर इसको डाउनलोड कर लेना। और साथ ही साथ आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, यह है मेरी आईडी दीपक यादव एजुकेशन, और अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हो। नाउ देखो ये जो सिचुएशन है ये स्टार्ट हुई थी 20 मई से। तो हो हुआ क्या था, ये जो शिप है नीचे आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका नाम है एमवी एक्सप्रेस पर्ल। ये कोलंबो पोर्ट जा रहा था और कोलंबो पोर्ट में एंटर करने से पहले ही इस शिप के अंदर काफ़ी भयंकर आग लगी है, जैसा कि इस ये जो पिक्चर है ये बता रही है। नाउ अगर हम लोग अब के टाइम पर बात करें तो देखो ये आग लगे हुए काफ़ी दिन हो गया, 20 मई को ये सिचुएशन स्टार्ट हो गई थी, अभी तक इसको काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया गया है और इंडिया ने बहुत सारी मदद प्रोवाइड करवाई है श्रीलंका को। यहाँ पर आप देख पाओगे इंडियन कोस्ट गार्ड का ये ट्वीट है और इन्होंने बताया जो इंडिया के कोस्ट गार्ड शिप्स हैं जैसे कि समुद्र प्रहरी हो गया, वैभव, वज्रा, ये सभी शिप को भेजा गया था वहां पर ताकि हम लोग इस पूरे फायर को कंट्रोल कर सकें और काफ़ी हद तक आज के टाइम पर इसको कंट्रोल कर भी लिया गया है। नाउ देखो ये आर्टिकल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो कैसे मैं आपको बताता हूं। अगर आप लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको सिलेबस डेफिनेटली मालूम ही होगा। तो जीएस पेपर 1 में आपका एक टॉपिक आता है वाटर रिसोर्स, साथ ही साथ जीएस पेपर 3 में आपके तीन टॉपिक्स ये आते हैं, कंजर्वेशन, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, साथ ही साथ एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट। तो ये आप कह सकते हो आर्टिकल हो जाता है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन टॉपिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। नाउ सबसे पहले मैं आपको मैप में दिखा देता हूं। तो ये श्रीलंका का मैप है, यहाँ पर आपको ये कोलंबो पोर्ट देखने को मिलेगा। यहाँ से लगभग 9.5 नॉटिकल माइल्स की दूरी पर ही ये जो शिप है इसके अंदर आग लग गई थी। मतलब ये पोर्ट के अंदर एंटर हुआ भी नहीं है, उससे पहले यहाँ पर ये क्रिटिकल सिचुएशन क्रिएट हुई है। नाउ इस तरीके की इमेजेस जो है लगातार जो है इंटरनेट पर देखने को मिल रही हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, इनफैक्ट जो शिप है वो सही से नज़र भी नहीं आ रहा है, इतना ज़्यादा यहाँ पे धुआं हो चुका है। और साथ ही साथ बहुत सारे कंटेनर जो है इसके अंदर गिर चुके हैं, वो कोस्ट तक, तट तक जो है वो सारे कंटेनर्स पहुंच चुके हैं, बहुत सारा मलबा इकट्ठा हो चुका है। साथ ही साथ जो एनवायरनमेंट है उसको काफ़ी भारी भरकम नुकसान पहुंचा है।
देखो इस तरीके से मदद प्रोवाइड करवाई जा रही है। छोटे छोटे शिप्स हैं जो कि यहाँ पर पानी दे रहे हैं इसको, ताकि जो है यहाँ पे ये आग को कंट्रोल किया जा सके। नाउ इस इंसिडेंट के बारे में मैं आपको छोटी सी इंफॉर्मेशन देता हूँ। देखो पहली चीज़ जो कि आपको अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखनी है वो है इस शिप का नाम। इस शिप का नाम है एमवी एक्सप्रेस पर्ल। ओके, अब ये जो शिप है इसमें बहुत सारे केमिकल्स थे, बहुत सारा रॉ मटेरियल्स था जो कि कॉस्मेटिक्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो शिप है ये गुजरात के हजीरा से जा रहा था कोलंबो पोर्ट, ये सारा सामान लेकर, लेकिन उसमें कोलंबो पोर्ट में एंटर करने से पहले लगभग नौ नाइन पॉइंट फाइव नॉटिकल माइल्स दूरी पर ही इसके अंदर आग लग गई है। तो देखो यहाँ पर आप लोग इसको जाकर सर्च कर सकते हो। देखो ये बहुत जनरल सी बात है, इसको हम लोग ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते थे, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे अगर आपको कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन आती है जिसमें काफ़ी नॉटिकल माइल्स लिखे हुए हैं तो जाकर आप लोग सिंपल सा जो उसको किलोमीटर में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये जो 9.5 नॉटिकल माइल्स है ये लगभग 17.6 किलोमीटर्स के आसपास हो गया। तो मतलब कि ये जो पोर्ट है यहाँ से लगभग 17.6 किलोमीटर की दूरी पर ही इस शिप के अंदर ये आग लगी है। ओके, ना उसके बाद क्या हुआ है, इस शिप के अंदर बहुत सारे कंटेनर्स थे, लगभग बताया जा रहा है 1500 के आसपास कंटेनर्स थे। अगर एग्जैक्ट नंबर देखें तो 1486 कंटेनर्स यहाँ पर देखने को मिले हैं। 25 टन हजार्डस नाइट्रिक एसिड भी था, साथ ही साथ 325 मैट्रिक टन फ्यूल्स भी था इसके टैंक में। तो ऑब्वियस ही बात है, यानी ये जो शिप है इसका टैंकर भी पूरी तरह से भरा हुआ था फ्यूल से। तो आप समझ सकते हो ये इन सब चीज़ों की वजह से ये जो आग है ये और ज़्यादा इंटेंसिफाई हो चुकी है, जो कि मैंने बताया है ये सारी चीज़ें इसके अंदर थी। इस चीज़ के ऊपर और ध्यान देना, 25 टन हैजार्डस नाइट्रिक एसिड भी था जो कि एनवायरनमेंट में काफ़ी हद तक घुला है और उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम हुई है आगे मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे अच्छी बात देखो यहाँ पर यह है किसी की जान नहीं गई है, ये काफ़ी अच्छी बात है। इस शिप के अंदर लगभग 25 क्रू मेंबर्स थे, जो कि अगर हम बात करें तो 5 इंडिया के थे, चाइनीज़ भी थे, फिलिपिनो भी थे, रशियन नेशनलिटीज़ भी थे। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबको बचा लिया गया है, ये काफ़ी बढ़िया इन्फॉर्मेशन है और अभी भी लगातार मदद प्रोवाइड करवाई जा रही है, जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था। नाउ देखो एक क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में ज़रूर आ रहा होगा, ये जो शिप है इसको किसी कंट्री ने तो बनाया होगा? तो हाँ बिल्कुल जायज़ क्वेश्चन है ये। तो देखो विकीपीडिया यहाँ पर ये बताता है कि ये जो एक्सप्रेस पर्ल है ये एक सिंगापुरियन कंटेनर है, मतलब कि सिंगापुर ने इस शिप को बनाया है और 2021 में ही इस शिप को बनाया गया था। 186 मीटर ये लंबा शिप है, लेकिन फिलहाल अब यहाँ पर इसके अंदर आग लग चुकी है। तो विकीपीडिया ने इसको हाथों हाथ अपडेट भी कर दिया है, देख पाओगे ये बताया है कि यहाँ पर जो ये जो शिप है इसके अंदर आग लग चुकी है श्रीलंका के अंदर, ये सब चीज़ें भी यहाँ पर अपडेट हो चुकी हैं। ओके, नाउ फिलहाल हमें पता लगाना था ये कौन सी कंट्री का शिप है, आई होप आपको ये पता चल गया होगा। नाउ अभी देखो बहुत सारे आर्टिकल्स ये भी पब्लिश हो रहे हैं कि श्रीलंका ने यहाँ पे मांग करी है ये सिंगापुर से जो भी कंट्री ये जो शिप है इसके ओनर हैं कि वो थोड़ा सा फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाएं, जो कि आज के टाइम पर नुकसान हुआ है श्रीलंका को, एनवायरमेंटल आप कह सकते हो डैमेज हुआ है।
उससे यहाँ पर श्रीलंका निकल सके। और उसी तरीके से यहाँ पे एनवायरनमेंट का आर्टिकल है, देखो यहाँ पे ये बताया गया है ये जो शिप है ये जला, इसके बाद जलने के बाद ऑब्वियस सी बात है इसका मलबा इकट्ठा होगा, मलबा जो है इकट्ठा होके बह कर किनारों पर पहुंच चुका है कोलंबो के, ठीक है। अब यहाँ पर आसपास देख पाओगे ये जो कंटेनर है ये बहकर पा, पास में आ चुके हैं, तट पर आ चुके हैं। इस तरीके से जो है ये मलबा आ चुका है, मतलब काफ़ी नुकसान हो चुका है ऑलरेडी। ओके ना उसके बाद यहाँ पे अभी की कंडीशन क्या है, तो देखो अभी यहाँ पर एक अपडेटेड न्यूज़ ये है कि अभी के टाइम पर जो फायर है उसको पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया गया है और आने वाले टाइम पे और भी हम लोग को गुड न्यूज़ देखने को मिल सकती है और इंडिया का काफ़ी बड़ा यहाँ पे रोल है। और देखो ये बोला गया ये जो इतनी हद तक फायर को कंट्रोल कर लिया गया है कि जो शिप है वो क्लियरली दिख रहा है। अभी हमने देखा था पिछले कुछ पिक्चर्स के अंदर वहाँ पे शिप दिखाई नहीं पड़ रहा था, इतना ज़्यादा पोल्यूशन हो चुका है। यहाँ पर शिप क्लियरली नज़र आ रहा है क्योंकि आग को काफ़ी हद तक बुझा दिया गया है। नाउ देखो काफ़ी सारी अथॉरिटीज़ जो है श्रीलंका की वो ये बोलती हैं कि ये जो इंसिडेंट हुआ है इसकी वजह से थोड़ी बहुत हम लोगों ने एसिड रेन भी देखी है श्रीलंका के अंदर। ऑब्वियस ही बात है इतना सारा एसिड जो है अगर एनवायरनमेंट के अंदर डिजॉल्व हुआ है तो उससे एसिड रेन भी देखने को मिली है, तो ये भी एक आप कह सकते हो बुरी सी सिचुएशन देखने को मिली है। नाउ यहाँ पर एक आर्टिकल है, ये भी देखो ऐसी सिचुएशन ना पहले एक बार हो, और हो चुकी है, तो इसी को मैं रिवाइज करने के लिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है। आपको मालूम होगा मॉरिशस के अंदर भले यहाँ पे शिप के अंदर आग नहीं लगी थी, ये जो शिप है ना ये फंस गया था मॉरिशस में और शिप बीच में से टूट गया था। टूटने के बाद यहाँ पर oil spill देखने को मिला था लार्ज नंबर में, अगर हम बात करें तो लार्ज क्वांटिटी में ऑयल जो है वो पूरी तरह से फैल चुका था, ठीक है। और इससे काफ़ी सारा इकोसिस्टम डैमेज होता है। अगर हम बात करें जो ये मैरीन इकोसिस्टम है ये भी डैमेज होता ही होता है और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, जैसे कि जैसे मॉरिशस हो गया, श्रीलंका हो गया, ये जो एरियाज हैं ये टूरिज्म के लिए भी जाने जाते हैं, तो टूरिज्म भी काफ़ी हद तक खत्म होता हुआ नजर आता है। तो मॉरिशस में भी इंडिया ने काफ़ी हद तक अपनी मदद प्रोवाइड करवाई थी, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। नाउ ये आर्टिकल मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से, और साथ ही साथ मैंने बता दिया जीएस पेपर से आप लोग किस तरीके से इसको रिलेट कर सकते हो। तो ध्यान रखना ये oil spill वाला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपसे पूछा जा सकता है oil spill से क्या क्या इफेक्ट पड़ता है एनवायरनमेंट के ऊपर। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। I hope आप लोगों को मजा आया होगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, जय हिंद।